आज इस वीडियो में हम लोग इसके पौधों के पोषक तत्व के बारे में जानेंगे। वैसे तो हर जानदार चीज़ के लिए पोषक तत्व ज़रूरी है उसके जीवन यापन के लिए। जितने भी जानदार चीज़ हैं, चाहे जानवर हों, चाहे मनुष्य हों, चाहे पौधे हों, इन सब के लिए पोषक तत्व की ज़रूरी ज़रूरी है। पोषक तत्व कार्बनिक पदार्थ होते हैं और ये शरीर के क्रियाओं को नियमित करते रहते हैं। अगर पोषक तत्व न मिले तो शरीर कमज़ोर हो जाता है और धीरे धीरे नष्ट हो जाता है, सूख जाता है। इसमें उसे हर चीज़ के लिए पोषक तत्व ज़रूरी हैं। पौधों में देखा गया है कि सत्रह पोषक तत्व होने चाहिए, आवश्यक हैं। इसमें से तो कुछ पोषक तत्व बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जैसे आपका नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश, जिसको एन पी के नाम से जाना जाता है, एन पी के के नाम से जाना जाता है। ये खाद के द्वारा, उर्वरकों के द्वारा दिया जा सकता है, खेत में दिया जा सकता है। नाइट्रोजन कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो कि फिक्स कर लेते हैं, जैसे जिनके जड़ों में गांठ होती है, लेगुमिनस प्लांट, दाल वाली फसलें, उसमें बैक्टीरिया होते हैं और बैक्टीरिया डायरेक्ट वायुमंडल से नाइट्रोजन को फिक्स कर लेते हैं, जो कि पौधों को प्राप्त होता है। कुछ ऐसे तत्व हैं, मुख्य तत्व ये भी हैं, जो कि हवा से बिना किसी मनुष्य के सहायता से ये पौधे प्राप्त कर लेते हैं, जो हवा से डायरेक्ट ले लेते हैं। जैसे इसमें है हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन। इसके अलावा कुछ ऐसे भी तत्व हैं जो कि कम मात्रा में ज़रूरी हो, होते हैं, लेकिन अगर वो न रहे तो पौधे में रोग लग सकता है। इसमें से है कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर। ये पोषक तत्व बहुत ही कम मात्रा में ज़रूरत होते हैं और इससे भी कम मात्रा में ज़रूरी है, जो कि बहुत ही कम मात्रा में ज़रूरी होते हैं, लेकिन अगर उसमें भी कमी हो जाती है तो पौधे में रोग लग जाता है। इसमें है boron, chlorine, copper, iron, manganese, molybdenum, nickel, zinc. ये बहुत ही कम मात्रा में ज़रूरत होती है, लेकिन इनमें अगर कमी हो जाती है तो पौधे में वृद्धि रुक जाती है, उत्पादन कम हो जाता है और उत्पादन कम हो जा हो जाता है, पौधे में वृद्धि कम होती है और इसके फलों में, फलों की गुणवत्ता कम हो जाती है, जिसकी वजह से इसकी मार्केट वैल्यू कम हो जाती है। मार्केट वैल्यू कम हो गई तो किसान को अब पैसे कम मिलते हैं और कम मिलते हैं तो उसकी आर्थिक दशा कमज़ोर हो जाती है। इस तरह से पौधों में इन तत्वों की कमी होने से उनके पोषक वैल्यू भी कम हो जाती है। पोषक वैल्यू कम होने से उसको खाने से उसका जितना स्वास्थ्य हमारा होना चाहिए तो उतना स्वास्थ्य नहीं हो पाता है और हम वो पौधे मन, शरीर हमारा खराब हो जाता है। पौधे ही ऐसी चीज़ हैं जिन, जो कि भोजन को एकत्रित करते हैं फोटोसिंथेसिस के द्वारा। फोटोसिंथेसिस होती है सूर्य की रोशनी में, जो पौधे में क्लोरोफिल होता है, हरे रंग का पौधा, हरा हरा रंग होता है, इसके ज़रिए से सूरज की रोशनी में ज़मीन से पानी लेकर के और एनर्जी बनाते हैं, एनर्जी बनाते हैं और ये अपना भोजन बनाते हैं, शुगर बनाते हैं, जिसके ज़रिए से तमाम चीज़ें इसमें फिक्स हाँ, होती रहती हैं, न्यूट्रिएंट आते रहते हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट आते हैं, फैट भी आ जाता है और प्रोटीन भी इसी से संश्लेषित होता है। प्रोटीन की वैल्यू हम नाइट्रोजन से निकालते हैं कि जितना नाइट्रोजन होता है उस नाइट्रोजन का हम एवरेज निकाल करके हम लगाते हैं कि प्रोटीन इतनी है। तो इस तरह से पौधों में प्रोटीन की ज़रूरत नहीं पड़ती, बल्कि नाइट्रोजन, प्रोटीन की जगह नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है। ये नाइट्रोजन ही पौधों में वृद्धि के लिए काम है। अब इस पौधों की इन न्यूट्रिएंट की कमी से कौन-कौन से रोग हो जाते हैं, अधिकता से कौन-कौन रोग हो जाते हैं, किन किन तत्वों के ज़रिए से ये न्यूट्रिएंट हमको प्राप्त हो सकते हैं, इनके लिए हमारा अगला वीडियो आप देखेंगे कि जिसमें हम जिसमें बताया गया है कि कौन से नाइट्रोजन, कौन से तत्व की अधिकता से पौधों में क्या हो, हो जाता है, क्या वृद्धि हो जाती है, क्या कमी हो जाती है, और उस न्यूट्रिएंट की कमी से क्या हो जाता है, और न्यूट्रिएंट कहाँ कहाँ पाए जाते हैं और क्यों ये ज़रूरी हैं, ये पौधे में क्यों ज़रूरी हैं, इसके बारे में अगले वीडियो में बताया गया है। और न्यूट्रिएंट तो ये समझ लीजिए, न्यूट्रिएंट जैसे हमारे लिए भोजन की ज़रूरत है, इंजन के लिए तेल की ज़रूरत है, और ईंधन लकड़ी के लिए ईंधन ज़रूरत है, खाना बनाने के लिए ईंधन की ज़रूरत पड़ती है, ये ईंधन ही है। न्यूट्रिएंट ईंधन की तरह से काम करते हैं। अगर ज़रा न्यूट्रिएंट की कमी हो जाती है तो पौधे में वृद्धि रुक जाती है, जानवरों में वृद्धि रुक जाती है, उत्पादन कम हो जाता है, मनुष्यों में भी किस्म किस्म के रोग हो जाते हैं, जिनके, जिनको हम इन न्यूट्रिएंट की अलग से फिर पूर्ति करके दिया जा सकता है। इसके लिए हम आगे हमारा वीडियो देखेंगे कि वो हमारा कैसे कि किस न्यूट्रिएंट की कमी से कौन सा रोग हो जाता है। धन्यवाद। हमारे इस वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और आगे शेयर कर दें।